महामारी के कारण उत्तर प्रदेश में आर्थिक गतिविधियों को जो अप्रैल और मई में झटका लगा था, मुझे यह कहते हुए प्रसन्नता है कि जुलाई महीने से हमने फिर से आर्थिक गतिविधियां भी तेज हुई हैं और हमारा राजस्व भी काफ़ी बेहतर स्थिति में पहुंच गया है। मुझे कहते हुए इस बात की प्रसन्नता है कि जो स्टार्ट हमने जुलाई में लिया था, जो पिछले वर्ष दो हज़ार उन्नीस के मुकाबले लगभग सत्तानवे परसेंट का कलेक्शन हमारा जुलाई में था, August में भी वही स्पीड हमारी आगे बढ़ रही है। August में हमने पिछले साल August के मुकाबले लगभग छह सौ करोड़ रुपया अधिक राजस्व एकत्रित किया है। ये अपने आप में साबित करता है कि हमारी आर्थिक गतिविधियां पूर्व से बेहतर स्थिति में पहुंच रही हैं। दो हज़ार उन्नीस August में विभिन्न मदों के अंतर्गत आठ नौ चार दो पॉइंट सात छह करोड़ रुपए का राजस्व प्राप्त हुआ और August दो हज़ार बीस में इन मदों में कुल नौ पाँच चार पाँच पॉइंट दो एक करोड़ का राजस्व संग्रहित हुआ। ये लगभग छह सौ करोड़ रुपए का पिछले वर्ष के मुकाबले में August में ज़्यादा प्राप्ति है। G S T oblique VAT के तहत August दो हज़ार उन्नीस में इक्यावन सौ छब्बीस पॉइंट पाँच छः करोड़ रुपए की प्राप्ति थी। August बीस में इस मद में राजस्व संग्रह बढ़कर पाँच हज़ार तीन सौ उनतीस पॉइंट पाँच आठ करोड़ रुपए हो गया। वैट के अंतर्गत August दो हज़ार उन्नीस में सोलह सौ चार पॉइंट छब्बीस करोड़ रुपए का राजस्व प्राप्त हुआ था, जो August दो हज़ार बीस में इस मद में राजस्व संग्रह बढ़कर अठारह सौ इकतीस पॉइंट छः जीरो करोड़ हो गया। ये अपने आप में आर्थिक गतिविधियों को दर्शाता है और हर प्रकार की एक्टिविटी, जैसा कि आप लोगों को जानकारी है कि अभी भारत सरकार की गाइडलाइंस आई unlock फोर, और उसी के तहत हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी उस पर एक उत्तर प्रदेश की भी गाइडलाइंस जारी की हैं, जिसमें पहले हम लोग रविवार और शनिवार दो दिन का बंदी रखते थे सैनिटाइजेशन और सफाई इत्यादि के लिए, लेकिन अब केवल जो पहले से ही वीकली लोगों की छुट्टी थी तो वो इतवार को ही लोग वीकली हॉलीडे मनाते थे, वीकली बंद करते थे। अब किसी प्रकार का कोई lockdown नहीं है, सब चीज़, सारी गतिविधियां चल रही हैं और सभी प्रकार का आवागमन भी प्रारंभ हो गया।